एवरीवन, आप लोग का स्वागत है POLYTECHNIC AND ENGINEERS MAGNET में। आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं material science का important question, material science engineering, जो कि आपके 3rd semester के mechanical ब्रांच के सिलेबस में आपको पढ़ने का है। ओके, इसमें हम लोग करेंगे 5 इयर्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कि फर्स्ट हम करेंगे 2019 ओड में जो पूछा गया क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव, उसको डिस्कस करेंगे। ओके, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल ही कर लीजिएगा, क्योंकि यह चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इस पीडीएफ है, यह पीडीएफ आपके टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों जगह सेंड हो जाएगा, तो इसलिए आप लोग ज्वाइन भी हो जाएंगे। ओके, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर। तो सबसे पहले हम लोग 2017 का जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको हम लोग कर लेंगे, होंगे 2017 वाला, फिर 2018, फिर 2019 का करेंगे। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, और जो भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना तो इसी से पूछे जाएंगे, ठीक, तो टेंशन लेने वाला बात नहीं है, ठीक। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, fatigue failure occurs when a part is subjected to, fatigue failure occurs. तो जो फटीग फेल्यूर, तो ऑप्शन नंबर देखिए क्या है, ये में है आपका, अ, flexural stress, compressive stress, tensile stress, uniform stress. तो जो फटीग फेल्यूर है वो आपका फ्लेक्सुरल स्ट्रेस से होता है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये होगा जी आपका correct answer. Okay, property which give the response at material under externally applied force, property which give response to material under externally applied force, तो इसका आंसर करो आप लोग, तो ये आपका हो जाएगा mechanical फोर्स। कौन सा, mechanical, ठीक। ऑप्शन देखिए थर्मल में तो क्या हीट किया जाता है तो वो नहीं, फिजिकल और केमिकल का तो बात ही नहीं किया जाता material science में, ठीक। आप लोग ऑप्शन से देखिए थर्मल, थर्मल में क्या है, किसी भी मटेरियल को हीट, हीट करने पर, ठीक, तो उसमें नहीं होगा। फिजिकल क्या, फिजिकल, केमिकल, केमिकल का तो बात ही नहीं, तो mechanical फोर्स हो जाएगा, ठीक। तो ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या, ब्रिटल मटेरियल, बताइए जी ब्रिटल मटेरियल इनमें से कौन सा है, ठीक। एक है concrete, cast iron, glass. Brittle material वह मटेरियल है जो मतलब, अ, आसानी से टूट जा सकता है, ठीक। जैसे ग्लास, ग्लास को पटक दीजिए एकदम चूर चूर हो जाएगा। कास्ट आयरन, ठीक, ये भी एक ब्रिटल मटेरियल है, और कंक्रीट भी क्या है, एक ब्रिटल मटेरियल है। तो ये हो जाएगा all of the above, option number D वाला होगा correct answer. Which of the following corrosion resistance material, बताइए इनमें से कोरोजन रेसिस्टेंस मटेरियल कौन सा है, ठीक। देखिए कॉपर है, जिंक है, लेड है। बताइए जी जिंक का नाम सुने होंगे, जिंक का परत क्यों चढ़ाया जाता है किसी भी लोहे के वस्तु में या टीन में, उसमें जिंक का, क्योंकि कोरोजन उसमें ना हो, कोरोजन रेसिस्टेंस। कॉपर, कॉपर क्या तांबा में जंग लगता है, देखें कभी, नो।
और लेड, लेड बोले तो शीशा, कांच का गिलास लीजिए उसमें जंग लगेगा नहीं, तो इसका क्या हो जाएगा ऑल ऑफ द दिस. ये सभी मटेरियल क्या है आपका कोरोजन रेसिस्टेंस मटेरियल। ओके, यदि आपके एग्जाम में पूछेगा कि corrosion resistance material type of, मतलब कि कोरोजन रेसिस्टेंस मटेरियल का लिस्ट बनाइए, उसके बारे में दो लाइन लिखिए, ठीक। तो क्या लिखना है, copper, zinc, lead. Okay, cast iron has unique property. Cast iron में कौन सा एक यूनिक प्रॉपर्टी होता है? हार्डनेस। हार्डनेस क्या, देखिए हार्डनेस तो होगा नहीं, हार्डनेस वह प्रॉपर्टी है जो रेसिस्ट करता है, उस मतलब बहुत ही हार्ड होता है, ठीक। डक्टिलिटी एक होता है, मेलेबिलिटी एक होता है डंपिंग, ठीक। तो डंपिंग वह प्रॉपर्टी है जो वाइब्रेशन को क्या रिड्यूस करता है, वाइब्रेशन को कम करता है, ठीक। और डक्टिलिटी वह प्रॉपर्टी है जिसको खींच कर आसानी से क्या तार ये सब बना सकते हैं। ओके, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा dumping. Okay, in grey cast iron carbon is present in the form, जो ग्रे कास्ट आयरन हो उसमें कार्बन जो प्रेजेंट रहता है किसके फॉर्म में रहता है, तो ये आपका हो जाएगा फ्लेक्स और ग्रेफाइट। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये होगा यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर। ओके, इसका आंसर भी नीचे दिया गया है। Okay, what is the effect of the carbon in steel, carbon steel में क्या इफेक्ट पड़ता है जी बताइए आप लोग। तो ये all of the above, hardness increase, ductility reduce होता है, ओके, वेल्डेबिलिटी रिड्यूस, ओके, तो हो जाएगा ऑप्शन वेल्डेबिलिटी क्या है, हम्म, आप लोग को देखिए हार्डनेस मतलब तो समझ गए, हार्डनेस प्रॉपर्टी डक्टिलिटी का, ये वेल्डेबिलिटी जो बिल्डिंग करने का प्रॉपर्टी होता है वो इसमें क्या होता है, कम होता है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी ऑल। प्योर ग्रेफाइट में कितने परसेंट कार्बन रहता है, प्योर ग्रेफाइट में बताइए, सौ परसेंट, सौ परसेंट इसमें क्या होता है, कार्बन होता है। ऑप्शन नंबर डी होगा correct answer. Cast iron the use for machine weld because of its high, देखिए मशीन में जो होता है यूज फॉर मशीन वेट, आप लोग देखे होंगे लेथ मशीन, लेथ मशीन का जो वेट होता है उसमें वो कास्ट आयरन का बना रहता है। क्यों? क्योंकि कास्ट आयरन में जो वाइब्रेशन है ना वो वाइब्रेशन को रिड्यूस करता है। ओके, जैसे कि मशीन है, अब मशीन चलेगा तो वाइब्रेशन होगा तो उससे क्या वर्क पीस खराब हो सकते हैं। ओके, तो इसलिए कास्ट आयरन को बेड में यूज किया जाता है ताकि उसमें वाइब्रेशन नहीं हो। तो इसमें बताइए कौन सा वाइब्रेशन का प्रॉपर्टी है। देखिए टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल स्ट्रेंथ का कोई मतलब नहीं, इंड्यूस स्ट्रेंथ ये भी नहीं, डंपिंग स्ट्रेंथ, यस डंपिंग वह प्रॉपर्टी है जो वाइब्रेशन को क्या करता है आपका रिड्यूस करता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी होगा करेक्ट आंसर। सौ किया vibration. Okay, which of the following iron is the purest form, किस फॉर्म में आयरन का सबसे प्योरेस्ट होता है बताइए। देखिए राउट आयरन में क्या होता है सबसे प्योरेस्ट होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये होगा correct answer. Which of the following is an ore of aluminium, aluminium का यस कौन है जी इसमें बताइए।
आप लोग क्या कीजिए ना, कमेंट में इसका ए है तो ए किसका और है ऐसे लिखे तो ठीक, तब आप पता लगेगा। ठीक, हम इसका आंसर बता देते हैं। जो एल्युमिनियम है उसका अयस्क जो है यहाँ पर आपका बॉक्साइट है। ठीक, बॉक्साइट, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी होगा correct answer. Alloy of the carbon and zinc, carbon zinc के एलॉय को क्या कहते हैं बताइए। इसका ना एक ट्रिक है, ओके, ट्रिक का नाम है पिताजी, ऐसे लिखा था, यस पिताजी। पी से क्या हो गया जी, पित्तल हो गया, ता यानी तांबा, जिससे क्या हो गया जिंक। यहाँ पर क्या पूछा, कॉपर एंड जिंक, यानी तांबा ये हो गया और जिंक का क्या है आपका पित्तल है। ओके, तो पित्तल को क्या बोलते हैं, ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज ना, यस, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए होगा करेक्ट आंसर। ठीक, ब्रास मैंने कांसा होता है आई थिंक, ठीक, देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए होगा करेक्ट आंसर। तो इसको याद रखेंगे। Heat treatment is iron is done, iron में जो हीट ट्रीटमेंट क्यों किया जाता है, improve the internal stress, improve the mechanical property, remove the trapped gases, ठीक, तो ऑल ऑफ द दिस हो जाएगा। उसमें इंटरनल स्ट्रेस को क्या रिलेबल करने के लिए, mechanical प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करने के लिए आप लोग हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस आप लोग पढ़ लीजिएगा, ये आपके क्वेश्चन में चार नंबर में पूछा जाता है। Okay, process of the adding nitrogen and carbon is surface, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जब हम कार्बन, नाइट्रोजन एंड कार्बन को एडेड करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, चलिए आप लोग आंसर दीजिए। तो इसको हो जाएगा आपका गे-, गैनेडिंग, ठीक, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए, which of, which constant H B C C structure, B C C structure इसमें से कौन सा है, तो ये हो जाएगा अल्फा फेराट। ओके, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए होगा आपका correct answer. Hardness content of the steel, okay, तो ये क्या हो जाएगा आपका मार्टेनेस स्टील होता है, ठीक, सी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्या है, organic polymer which can be moulded, extruded और कास्टेड इनटू डिजायर शेप, तो ये आपका हो जाएगा रबर, क्या हो जाएगा आपका रबर होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या है, which of the following the not thermoplastic, इनमें से थर्मोप्लास्टिक कौन सा है, ठीक, यहाँ पर देखिए हम्म, पॉलीथीन, पॉलीस्ट्रेन और पॉलीप्रोपिलीन, ये बैकेलाइट एक फालतू है, नज़र नहीं आ रहा है, ये कहाँ से घुस गया, तो ये आपका क्या डिफरेंट है, तो ऑप्शन नंबर सी होगा करेक्ट आंसर। ठीक, इस तरह से ही मार सकते हैं option. Thermostatic plastic of the following, thermostatic plastic इनमें कौन सा है बताइए तो आप लोग। तो ये बैकेलाइट, ये है आपका थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक। यहाँ पर देख लीजिए ये जो दोनों, ये जो है यही, ये इसमें से ये तीनों है आपका क्या जी थर्मोप्लास्टिक, और बैकेलाइट है आपका thermosetting plastic. Okay, rapid cooling steel make it, तो जो रैपिड कूलिंग होता है वो होता है आपका, अ, soft and ductile. Okay, B होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। तो हम लोग बीस क्वेश्चन, अ।
दस मिनट में हम लोग कर लिए हैं। ओके, हम इसलिए जल्दी जल्दी कर रहे हैं ताकि आप लोग को टाइम बचे, उस टाइम में आप कुछ और मतलब क्या नोट्स ये सब पढ़ सके, रिवीजन कर सके। कल हम लोग 2018 को करेंगे। ओके, 2018 के ओड वाला हम लोग कल करेंगे, या तो इसका वीडियो कल मॉर्निंग में ही अपलोड हो जाएगा। ओके, तो आप लोग देख लीजिएगा। इसका आंसर की बात करें तो यहाँ पर सबका आंसर दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं दो हज़ार सत्रह, उन्नीस, अठारह, ठीक। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।